आपके बिश्म्राइब रह्मान रुही माज़ करता विच्छे वर गंट्रोल यूनिट दर कंट्रोल यूनिट को एक पार जो है वो पहले भी डिस्किस कर शुके हैं लेक्टर नमबर आगेस फर्स्ट या सगेंड में ठीक है सो होता यह कि कंट्रोल यूनिट यह बैसिकलि हमारे पास से प्यू था ठीक है तो से प्यू में सबसे जो इंपॉर्टन चीज है वो है सरकिस्ट ठीक है सब कर दोते हैं इसमें जिसका काम होता है सिग्नल्स को जनरेट करवाना और पर प्रोग्रेम्स की में होने वाली इंस्रक जोना को एक्षेकोट करता जिनूहुआ को फैसे ऐसे बड़क्राम की जोना करता है- फड़ Выक supreme पॉच्छ से Holly I Remember the जोना जोना ओ turkey इंच्राइशं के एक्षेक्षर करना CC पॉच्छ आ और ऑग करना दा आख प्रॉसेश बड़डा ता arithmetic and logical unit इसमें जो है वो मार इसका सबसे जो एक और major काम वो यह है कि इसने प्रॉपर कम्यूनिकेशन करनी होती है control unit ने memory and other parts of the computer system जैसे कि मैंने आपको बताया कि control unit होता ही CPU CPU is a brain of a computer so यह सारी चीज़ें तो उसी के अंडर वर्क करती है थेक है तो एक पर पहले भी स्थेज को हम डिसक्स कर गई चुके है also control the flow of information through the processor and coordinates the activities of the other units these units also provides clock pulses check okay जो जो को मैं highlight कर रहा हूं students आप लोगोने यह यह प्र लाइन्स रोया है for exams in additions to the ALU and CU the processor has the number of storage location to store information that is currently being processed these are called register yes the processor has a number of storage location processes के पास proper एक जितने भी storage locations होती है उसके numbers भी होती है उसकी proper information होती है to store the to store information that is currently being processed okay I will explain these are called registered okay let's see basically the processers में जितनी भी processing हो रही होती है और जितनी भी data ने कहीं पर किसी memory पर save होना होता है तो वो data कहां पर किस memory location पर save होगा वो सारी के सारी information processor के पास मुझूद होती है like मैं इस जगा पर एक example देता होता हूँ मैंने आप लोगों से class में ये example पहले भी discuss की है like एक society है एक town है ठीक है मैंने example देती है कि ऐसा है कि विलेंशा टाउन है ठीक है ये same किसी और घर का भी address हो ऐसा पॉसिबल नहीं है ठीक है तो अब ऐसे ही जिस ये जितना भी society जितना भी town है इसकी भी information किसी ना किसी office में मौझूद होगी जहां से बाकी तमाम bills बगारा को generate कर वाकर इनको प्यों चाहे जाते हैं ठीक है तो इसी तरह से processor is like a head office of a computer system data store होता है और these are card register और वो जो इस data को store करते हैं इस information को store रखते हैं उनको registers कहा जाता है